मेरी तरह अगर आपको भी कोर्टरूम ड्रामास पसंद हैं तो फिर तैयार हो जाइए soon to stream Disney Hotstar की एक सीरीज रीता सान्याल। ट्रेलर देख के पता चल रहा है कि ये कोर्टरूम ड्रामा तो है ही, यहाँ पर थोड़ा क्वर्की भी है, ट्विस्ट भी है प्लॉट में। तो क्या कुछ होने वाला है बात करने के लिए दो हैंडसम और बहुत ही टैलेंटेड एक्टर्स जो कि लीड कास्ट मेंबर्स हैं इस सीरीज के, मानिक और अंकुर हमारे साथ हैं पंजाब केसरी नवोदय टाइम्स में। ढेर सारी बातें दोनों से करेंगे of course.
Thank you. Thank you for calling us handsome. I appreciate that.
<laughs>
Handsome कौन था, टैलेंटेड कौन था, ये अब इंटरव्यू में पता चलेगा हमें।
<laughs>
अच्छा, नहीं नहीं, दोनों ही हैंडसम, दोनों ही टैलेंटेड। बट टेल मी, जैसे मैंने कहा टीजर जब हम देख रहे हैं uh, और आपके you know trailer में है भी कि अतरंगी uh, थोड़ा सा है और वो लग भी रहा है कि it's not going to be that serious courtroom drama, थोड़ा क्वर्कीनेस भी है, थोड़ा कुछ फन मस्ती भी है। तो क्या एक्सपेक्ट करें अंकुर हम सीरीज से?
सीरीज से आप uh, क्या नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। <laughs> uh, बहुत कुछ है इसमें, सस्पेंस है, ड्रामा है, थ्रिलर भी है।
<laughs> अच्छा,
uh, एक तरह से देखा जाए तो मतलब इस इसमें हर तरह का एक किरदार है। मतलब विलन्स भी you know बहुत हैं, और रीटा तो रीटा के अंदर बहुत सारे किरदार छुपे हुए हैं शायद। बट उसके अलावा और क्या मानिक, और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं ऑडियंस?
Uh, काफी कुछ जैसे जैसे अंकुर ने कहा एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम। What's good about this show is really well balanced I think. जैसे आपने बोला क्वर्की है मगर सीरियस नहीं है, I think serious भी है और बहुत अच्छे से uh, बहुत अच्छे एलिमेंट्स में आपको दिखेगा कि कुछ कुछ पार्ट सीरियस है और फिर आपको समझ नहीं आएगा एकदम से क्वर्की हो गया फिर एकदम से सीरियस हो गया। So it's going to keep you on your toes and it's going to be enjoyable experience और it's a nice complete package, a nice pulpy show which I am sure your viewers will enjoy.
Right. So I think बहुत सारे मसालों का तड़का कुल मिला के सीरीज में है।
जी जी।
अब आप दोनों से रिस्पेक्टिवली पूछती हूँ, मानिक पहले आप बताइएगा, आप कौन सा वाला तड़का है, आपका रोल क्या है?
तो जी मेरे कैरेक्टर का नाम है ईशान द्विवेदी। मैं खेल रहा हूँ अ, अब जो अदा का कैरेक्टर है Rita Sanyal. I am her right hand man, I am her man Friday, I am her unrequited lover, I am her everything.
<laughs>
So basically मैं उसका मैं उसकी मदद करता हूँ अ, उसकी डे टू डे केसेस में और उसकी पर्सनल लाइफ में भी। अ, तो जो मेरा तड़का आता है वो आता है जो like I would I would just to put it bluntly, maybe a little bit of comic relief, but relief is the wrong word.
okay
I feel like comic stress is what I add, and um, that's tadka that I bring.
<laughs> Okay okay, और अंकुर आप?
I think मानिक का किरदार नमक है। मतलब नमक जो किसी डिश में आप डालते हो ना तो बहुत ही मतलब उसकी जो फ्लेवर है ना उसी फ्लेवर को और एनहेंस करता है।
<laughs>
और हर सीन में जो मैंने मानिक के साथ काम किया वही मेरा एक्सपीरियंस है।
हम्म हम्म।
ये जगह जहाँ पर जैसे हमने कहा कि सस्पेंस है, थ्रिलर है, ड्रामा है, लेकिन इसमें काफी कॉमेडी भी है। और वो जो कॉमेडिक जो मोमेंट्स है ना, इसका थोड़ा बहुत हम नमक छिड़कते हैं ना तो वो खिल के आती है।
ओके।
और जयवर्धन जो मेरा जो कैरेक्टर है, उसको हम गरम मसाला बुला सकते हैं।
Okay.
I I think so. गरम मसाला तो थोड़ा वो वो फ्लर्टेशियस भी है, थोड़ा मिर्चीपन है उसमें, मतलब जिस तरह से वो अदा से फ्लर्ट करता है, जिस तरह से काफी बोल्ड फ्लेवर है जयवर्धन।
हम्म हम्म।
वो मतलब सिचुएशंस में भी ऐसे बिना सोचे समझे घुस जाता है, कोई एक्शन का सीक्वेंस हो या किसी गुंडे का पीछा करना हो, तो उस तरह से I think. और जब मसाला का एक दूसरा भी मीनिंग है, मतलब थोड़ा बॉलीवुड मसाला है उसमें, जिस तरह से वो फिल्मीपन दिखाता है वो आप शो में देखना, तो बहुत बहुत कुछ है जयवर्धन में।
हाँ हाँ हाँ। राइट। अच्छा, नमक और मसाले की तरह आपने अपने कैरेक्टर्स को बताया है, बट दोनों ही जो स्पाइसेस हैं किस किसी भी डिश में ज्यादा डल जाएं या कम डल जाएं तो डिश का मजा खराब हो जाता है। तो यहाँ आपके जो कैरेक्टर्स हैं वो रीटा का जो सेंट्रल कैरेक्टर है, जो उसकी जो प्रोग्रेस है करियर में हो या लाइफ में हो, उसमें आप कितना मतलब बैलेंस वाला तड़का लगा रहे हैं या कभी ज्यादा हो जा रहा है कि काम खराब कर दे रहे हैं, कैसा है मानिक?
I think game वही है कि बैलेंस हर चीज को अगर तुम मॉडरेशन में लो तो सही रहता है। तो हमारी अटेम्प्ट भी यही होती है in Rita Sanyal's life to help her and assist her in the best way possible. But as you know boys will be boys, थोड़ा ज़्यादा कर जाते हैं। तो my attempt is to balance my work life with my personal life with Rita Sanyal. और uh, मुझे थोड़ी सी चुल रहती है जो कि अपना जयवर्धन के कैरेक्टर से है। तो मैं चाहता हूँ कि जयवर्धन उसकी लाइफ में कम आए और मैं ज़्यादा हूँ, और ये मेरा अटेम्प्ट रहता है। और दूसरी तरफ से जो जय का अटेम्प्ट है वो आपको Ankur Rathee ही ठीक से बता पाएंगे।
हाँ, तो मतलब am I am I sensing और smelling a love triangle here या उसकी कोशिश?
You are smelling just the garlic on the pan right now being fried, so wait for the namak.
<laughs>
<laughs> Ankur, how would you say, जैसे इन्होंने बताया कि इनकी कोशिश, इनके कैरेक्टर की कोशिश है कि भाई आपका कैरेक्टर you know अदा के कैरेक्टर की लाइफ में ना आए, आपका क्या है?
मैंने सच बताऊं तो इस कैरेक्टर को प्रिपरेशन के वक्त मैंने सोचा बहुत था, और फिर जैसे ही मैं सीनों में घुसता गया और जैसे ही मैं शो, हर शो की अपनी एक सुर होती है, जैसे ही मैं, मुझे एकदम से वो क्लैरिटी आई कि भी अच्छा इस शो की सुर अलग है जो मैं सोच रहा था और जो ये है। जैसे कि मानिक ने कहा कि ये काफी पल्पी शो है, ये इसमें बहुत कुछ तड़का लग सकता है। तो मतलब ये बनाया ही गया है उन लोगों के लिए जिनकी स्पाइस टॉलरेंस ज्यादा हो, जिनको मसाले ज्यादा पसंद है।
ओके।
आ, तो उस उस नजरिए से देखा जाए तो मैंने फिर आ, मैंने इतना अपने आप को होल्ड बैक नहीं किया, जहां मन किया मैंने डाल दिया, आंख बंद करके ऐसे जो एक, एक होता है ना टीस्पून का आप मेजर करके डालते हो सीन में, मैंने कहा हाथ से ऐसे निकाल के ले, तो इस वजह से मजा आ गया फिर।
ओके। हाँ हाँ हाँ। <laughs>
और नहीं इसको थोड़ा हाँ, और थोड़ा
Those are the best chefs यार Ankur, those are the best chefs.
राइट।
ज्यादा डाल दिया तो हमारे you know master chef Abhiroop भी थे ना, अ, अभि, अभिरूप सर हमारे डायरेक्टर, वो बोल देते थे ज्यादा हो गया तो अलग टेक में कुछ अलग करते हैं।
राइट राइट। अच्छा, but how did the series happen to the both of you? किस तरह का प्रोसेस रहा मानिक, आप बताइए पहले।
आपका मतलब ऑडिशन जैसे हुआ या उसके
हाँ, मतलब रोल आपके पास कैसे आया?
स्ट्रेट अप ओल्ड स्कूल जैसे आता है। <laughs> ऑडिशन किया मैंने और uh, uh, मेरे को याद जो थोड़ा बहुत आ रहा है अभी, I audition for it and I got a call after about a week, week and half कि भाई जरा एक और बार कर दोगे। मुझे लगा चलो ठीक से नहीं हुआ होगा, कर देते हैं, क्या प्रॉब्लम है, तो कर दिया। uh, उसके बाद कॉल आएगा कि कि okay will you do it. I said ऐसे why not, लेकिन I I would like to be a part of it. तो फिर मैंने पढ़ा थोड़ा, हमने मैं बैठा with our director mister Abhiroop Ghosh के साथ and yeah it was great. बस ऐसे ही था।
अच्छा, और अ, अंकुर, आपने जय के कैरेक्टर के लिए ही ऑडिशन दिया था? Because कई बार एक्टर्स ऐसे ही बताते हैं कि हमने तो किसी और के लिए दिया था, but then the director thought और द कास्टिंग टीम थॉट कि इसलिए,
एक्चुअली अंकुर ने रीटा सान्याल के लिए दिया था, मगर उनका कुछ बैठा।
पर उनको लगा कि वो नहीं फिट हो रहे हैं।
हाँ।
<laughs>
<laughs> शायद रीटा का भी किरदार जयवर्धन ही बन जाता, वो इतने सारे कैरेक्टर्स प्ले करती है वो। अम, नहीं, मैंने जय के लिए ही ऑडिशन दिया था और अ, मैं एक्चुअली काफी कंफ्यूज था क्योंकि अगर आप मेरा वर्क, अ, मतलब सारे जो शोज और फिल्म्स कर चुका हूँ मैं, अलग-अलग किरदार निभा चुका हूँ मैं, उनमें से मतलब पुलिस इंस्पेक्टर के रोल बहुत कम आते हैं मेरे पास, तो मुझे थोड़ा लगा कि भी थोड़ा अजीब है, पुलिस इंस्पेक्टर का पहली बार आ रहा है।
हम्म,
और हमेशा मैं बचपन में तो पुलिस इंस्पेक्टर देखता आया हूँ स्क्रीन पे, सनी देओल जी, धर्मेंद्र जी या जो भी है, तो हमेशा मन में था कि मैं भी करूंगा एक दिन, लेकिन वो ऑफर्स कभी नहीं आए।
हाँ,
तो पता नहीं क्यों आ, आया तो मुझे लगा ठीक है, तो फिर पूरा खेलता हूँ मैं, मजा आएगा, अब आ, हाथ में आएगा नहीं आएगा वो देखी जाएगी। सो I did that.
hmm.
उसके बाद प्रोड्यूसर के साथ मेरी कॉल हुई, राजेश्वर नायर के साथ, और मैंने उनको फिर सीधा ही पूछ दिया कि सर मतलब आपके दिमाग में मैं कैसे आया इस रोल के लिए। तो उन्होंने ही कहा कि हम चाहते हैं कुछ, जैसे आपने शब्द यूज किया अतरंगी, हम चाहते हैं कि जो नॉर्मल जो पुलिस इंस्पेक्टर हम जो सिनेमा में देखते हैं उससे थोड़ा अलग फ्लेवर चाहिए। और क्योंकि बाकी इंडस्ट्री तुम्हें एक पुलिस इंस्पेक्टर के किरदार में नहीं देखती, उस नजरिए से नहीं देखती, उसी के कारण हम आपके पास आए, क्योंकि हमें लगता है कि आप कुछ अलग करके दिखाओगे इस किरदार में।
हम्म।
हमने किया कि नहीं किया वो देखी जाएगी, लेकिन मुझे मजा, मजा तो बहुत आया।
Right. I am sure वो जब रिलीज हो जाएगी सीरीज फिर आपके डीएम्स फ्लडेड होंगे with the kind of comments कि भाई आप यू डिड जस्टिस और मजा आया। बट, uh, एक बात बताइए, हम तो एडिटेड वर्जन देखेंगे, यू नो जो फाइनल एक कट है, uh, सीरीज का, सारे एपिसोड्स का, but behind the scenes भी बहुत कुछ होता है, uh, यू नो एक्टर्स के साथ में, कभी फनी होता है कभी सीरियस होता है, तो ऐसा कुछ है जो टॉप ऑफ योर माइंड, uh, आप दोनों के आ रहा और शेयर करना चाहें मानिक?
Thank God.
अ, ऐसा कुछ स्पेसिफिक तो काफी सारे इंस्टेंसेस होंगे, but I would like to say मेरे को अंकुर के साथ शूट करके बहुत मजा आया। There was not a moment of silence on set if we are not working. एक टाइम था जब हमारे पास चार पाँच घंटे थे थोड़ा टाइम किल करने के लिए, तो एज यू नो अंकुर से बात करते करते हमने रियलाइज भी नहीं किया, हम अंकुर की गाड़ी में बैठे और हम पहुँच गए कोई मॉल, और वहाँ जाके जो बच्चों का एरिया नहीं होता वो फन रिपब्लिक टाइप जिसमें वो इंडोर रोलर कोस्टर जहाँ होते
<laughs> हाँ।
Theme park.
हैं, थीम पार्क। पंद्रह मिनट के अंदर अंदर हम थीम पार्क में थे और अंकुर राइड चल रहा था और मैं आई रियलाइज हम सेट छोड़ के हम बात करते करते यहाँ पहुँच चुके क्योंकि हमारे पास चार पाँच घंटे थे। So it was, it's like that with Ankur, if you are in conversation आप और कुछ uh, सोच नहीं पाओगे, आप बस करते रहोगे जो वो करो।
सीधे थीम पार्क में पहुँच जाओगे।
हाँ, लिटरली।
<laughs> अंकुर, आपका कुछ ऐसा behind the scenes memory?
<clears throat> I think हम तीनों की केमिस्ट्री बहुत ही अच्छी बैठी शुरुआत से ही, और, अ, मानिक और, अ, आई थिंक <laughs> हम, हम दोनों एक दूसरे की काफी टांग खींचते हैं, अब भी खींचते हैं। अ, <laughs> अम, जैसे कि इन्होंने कहा कि आई डोंट नो, कई, कई बार क्या होता है ना, आप सेट पे आते हो तो पहले ही दो तीन दिन में पता चल जाता है कि जिसके साथ आप, जिस अभिनय के साथ आप काम कर रहे हो, क्या ये प्रोफेशनल रिश्ता रहेगा या यहाँ पर कुछ पर्सनल, अ, रिश्ते की भी कुछ पोटेंशियल है कि नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और मानिक के साथ तुरंत पता चल गया कि भी ये प्रोफेशनल भी रहेगा लेकिन पर्सनल शायद ज्यादा भी रहे। और क्योंकि हमारा, अ, हमारे सीन्स और हमारा जो, जैसे कि मैंने कहा कि हमारा जो जॉनर ऑफ, ऑफ शो है उसमें ऐसा नहीं था कि बहुत ही सीरियस या इमोशनली वल्नरेबल सीन्स थे। इनफैक्ट मुझे तो लगता है कि जितना और मस्ती हम ऑफ स्क्रीन कर रहे थे, जितना वो हम लेके ऑन स्क्रीन करें, अ, वो शो, शो और भी बेहतर होगा। तो वही हमने किया।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर ऑफ स्क्रीन केमिस्ट्री अच्छी है तो ऑन स्क्रीन वो दिखती है, you know it's like a blend of all the spices together, जो as we are talking about dishes तो उसको अच्छा बनाती है। But, uh, while we are the topic of you know variety, अलग-अलग जायकों की हम बात कर रहे हैं, आप दोनों की बॉडी ऑफ वर्क की अगर बात करें, you been getting different kind of roles, बट होता है ना कि हर एक्टर की ये ख्वाहिश होती है कि यार ये भी रोल हम करें, ऐसे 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 कैरेक्टर्स को हम प्ले करें। माने कौन से वो टॉप थ्री कैरेक्टर्स हैं जो आप चाहोगे कि यार ये मुझे ऑफर किए जाएं, which you have not tried yet?
Uh, मेरे से किसी ने ये सवाल अभी रिसेंटली पूछा था, uh, and it made me think and I realize कि the most of the roles I have done अभी तक have been a little on the the closer to home type of a funny character और like a nice endearing boy और अ बॉय नेक्स्ट डोर। तो जो कैरेक्टर मैं एक्चुअली एक टॉप थ्री तो नहीं मालूम, मगर एक जॉनर ऑफ कैरेक्टर मेरे को, I want to play a negative character, I want to be a villain, I want to be a bad guy, because as you know everybody is a mix of good and bad and it'll be fun to explore that area of my personality.
Right.
तो मेरे को उस वो करने में काफी मुझे लगता है मजा आएगा और मैं शायद अच्छे से भी करूँ। तो अगर वो हो तो, तो बहुत मजा आएगा मुझे। यस।
और हमें भी ना ऑडियंस को भी बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा बिकॉज एक जो आपकी एक इमेज बनी है, as you said, you know the boy next door, closer to home, आपके कैरेक्टर को नेगेटिव शेड प्ले करते हुए देखना है, किस तरह से वो आएगा, किस सीरीज या फिल्म में आएगा, वो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा।
जी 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 जी।
अंकुर, आपका है ऐसा कोई कैरेक्टर या रोल?
मेरा हर बार, हर बार मैं जब, जब ये सवाल मिलता है मुझे, हर बार कुछ अलग आ-, आंसर देता हूँ मैं। इस बार आई थिंक वो मूड के, मूड के, मूड के हिसाब से होता है ना।
<laughs>
आई थिंक कहीं ना कहीं मेरे अंदर वो जो बॉलीवुड मसालेदार जो, um, फीलिंग है ना, वो जाग के आई है रिसेंटली। आई थिंक मैं कुछ ऐसा बहुत ही मस्ती वाला किरदार निभाना चाहता हूँ, जहाँ पर एक ऐसा किरदार जो अपने आप को ज्यादा सीरियसली ना ले, जहाँ पर नाच भी हो, गाना भी हो, um, फुल ऑन लाइक फ्लर्टिंग और यू नो हंसी मजाक, ऐसा कुछ कॉमेडी का करना चाहता हूँ।
ओके, सो मे बी जल्दी से वो सारे रोल्स जो आप चाहते हैं वो आपको मिले। नेक्स्ट प्रोजेक्ट पे अगर हम बात करें तो मानिक के लिए for a negative character, Ankur के लिए for this full masala Bollywood character. But, uh, आप लोगों ने ये जो सीरीज की, let's coming back to the series, you know you lived the series for the number of days जो आपने इसकी प्रेप की है, शूट किया है और ऑब्वियसली अभी रिलीज होगी, तो काफी क्लोज आपके ये सीरीज होगी। और ऑडियंस के लिए अगर एक सेंटेंस में आपको सम अप करना हो as to why should we watch it, because you understand there so much to watch, कहीं मिस ना हो जाए ये सीरीज, माने क्या कहेंगे that one reason for us to watch it?
Uh, I feel like, um, from what I remember, it's, it's releasing one episode every day. So, and it's free on mobile on Hotstar's app. So it's like a daily dose of entertainment where after each day you're going to be wanting and wishing कि यार अब मेरे को बताओ अगले एपिसोड में क्या हुआ, और आप दूसरे एपिसोड के लिए उतावले हो जाओगे। It's gonna be, uh, it's gonna be that much of entertainment packed in one episode, and I think that's a great reason to watch.
Right, Ankur क्या ऐड करेंगे आप?
अगर आपको एक बार आप रेलगाड़ी में चढ़ जाते हो ना एक स्टेशन पे, तो उतरने का मन नहीं करेगा। ये एक ऐसा शो है जहां पर एक्शन, सस्पेंस और थ्रिल इतना ज्यादा है कि एक एपिसोड से दूसरे, दूसरे से तीसरे, मतलब कोई ऐसा स्टेशन मिलेगा ही नहीं जहां पर आपको लगे चलो उतर ले, उतर लेते हैं। You will just keep watching and I think that's one of its biggest USPs of the show.
Right, so definitely looking out for इस ट्रेन में चढ़ने के लिए कि हम उतरे नहीं। And that's the wish that I have for both of you कि आपके भी जो करियर की ट्रेन है वो ऐसी रहे कि आप चढ़ गए हैं और अब आप उतरे नहीं, आपको अलग-अलग स्टेशंस में अलग-अलग रोल्स जो आप करना चाहते हैं वो मिलते रहे। So wishing you all the luck for the success of not just this series बल्कि जो भी आप दोनों काम करें। And thank you so much for talking to me.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you, bye bye.